दोस्तों, आज के दौर में मोबाइल का इंपॉर्टेंस सबको पता है। मोबाइल हमारे जीवन शैली का एक हिस्सा बन चुका है। इसके अलावा मोबाइल हमें पूरी दुनिया के बारे में अपडेट रखता है। चाहे मौसम की जानकारी हो, खेती किसानी की बात हो या बच्चों की पढ़ाई की बात हो, न्यूज़, खेल जगत, संगीत आदि किसी भी क्षेत्र की जानकारी मोबाइल के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे में बिजनेस की दृष्टि से इस फील्ड में काफ़ी संभावनाएं हैं। मैंने इस पर विचार कर देखा कि मोबाइल एक्सेसरीज एक ऐसा सेक्ट है जिसका डिमांड हमेशा बना ही रहता है। एक्सेसरीज के रूप में मोबाइल के back cover, charger, tempered glass, earphone, battery, Bluetooth आदि ऐसी कुछ रनिंग चीज़ें हैं जिसके डिमांड के बारे में क्या कहा जाए। आज हर किसी के हाथ में मोबाइल है और आए दिन कभी मोबाइल गिर जाने पर टेम्पर्ड ग्लास बदलना है या उसकी बैटरी बदलनी है तो कभी चार्जर की आवश्यकता है। इसी प्रकार चार्जर, बैक कवर और भी बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता पड़ती रहती है। इस तरीके से मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि मोबाइल एक्सेसरीज की दुकान काफ़ी पोटेंशियल भरी है आज के दौर में। जबकि मैं गौर कर रहा हूं कि इस बिजनेस के लिए कुछ ज़्यादा पूंजी की जरूरत भी नहीं है। बड़ी आसानी से मात्र दस हज़ार रुपये लगाकर इस व्यवसाय को शुरू किया जा सकता है और इसके चलने की भी पूरी गारंटी है। मोबाइल एक्सेसरीज की दुकान आप गाँव देहात के किसी चौक चौराहे पर कर दें या शहर के किसी मेन रोड पर, कोई फर्क नहीं पड़ता, चलना ही चलना है। बस कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे आपके सामानों का कलेक्शन क्वालिटीफुल हो, रेट रिजनेबल हो और ग्राहकों के साथ आपका व्यवहार काफ़ी अच्छा हो। दोस्तों, इस बिज़नेस को दो तरीकों से किया जा सकता है। एक तो आप रिटेल शॉप खोलकर इस बिज़नेस को शुरू कर सकते हैं। आपकी दुकान पर ही कई एक्सेसरीज के सप्लायर आते रहेंगे और आपको सप्लाई देते रहेंगे। और भी बेहतर होगा कि आप बीच-बीच में इसके होलसेलर से मिलकर प्रोडक्ट के रेट और क्वालिटी के हिसाब से खरीदारी करते रहें। जबकि इस बिजनेस को करने का दूसरा तरीका है कि आप रिटेल शॉप न खोलकर डायरेक्ट रिटेलर्स को ही सप्लाई देना शुरू कर दें। इन दोनों ही स्थितियों में आपको ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता नहीं है। आप मात्र दस हज़ार की पहली खरीदारी करके भी इस बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। सप्लाई वाले काम में आप अपने नज़दीकी बड़े शहर में कई होलसेलर से मिलकर उनके रेट और क्वालिटी की जानकारी ले सकते हैं और अपने इस कारोबार को शुरू कर सकते हैं। आप एक्सेसरीज के सभी सामानों की एक सूची बनाएं। कौन-कौन से सामान कितने-कितने पीस पहले ऑर्डर में रखा जाए, इस आधार पर एक सूची बनाइए और जिन होलसेलर भाई से आपकी डीलिंग फाइनल हुई है उनको अपने काम की जानकारी देकर उनको अपने विश्वास में लीजिए। आने वाले दिनों में आपके व्यवसाय में वे काफ़ी मदद करेंगे। बाद में ऐसा हो सकता है कि वो दस हज़ार के पेमेंट पर ही ज़्यादा का सामान आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, यानी आपका व्यवहार वहाँ बन जाएगा, आपकी लेन देन वहाँ होने लगेगी और बिजनेस में कोई कठिनाई नहीं होगी। आप अपने घर के किसी कमरे में ही इन सामानों का स्टॉक पॉइंट बना सकते हैं और आपके आसपास के क्षेत्र में जितने भी मोबाइल दुकान और इसके एक्सेसरीज की दुकान वाले हैं उनसे ऑर्डर बुक कर सकते हैं। ये दुकानदार भाई जहां से सामान ले रहे हैं और उनको जिन रेट में ये सामान मिल रहे हैं उसी रेट में अगर आप अच्छी क्वालिटी देने लगेंगे तो धीरे-धीरे मार्केट में आपका व्यवहार जमने लगेगा और आप एक अच्छे सप्लायर के रूप में काम करने लगेंगे। दोस्तों, मोबाइल एक्सेसरीज का कारोबार वाकई बहुत अच्छा कारोबार है। बिजनेस के लिए ये एक सफल कारोबार है, इसमें कोई संदेह नहीं है। बहुत सारे लोग व्यवसाय करते हैं लेकिन डीलिंग का तरीका उनका अपना-अपना होता है। कुछ लोग अच्छा बिजनेस शुरू करके भी फेल हो जाते हैं जबकि कुछ लोग अपनी मेहनत और व्यवहार के दम पर मिट्टी को भी बेच देने का मादा रखते हैं। इसलिए मेरा सुझाव है कि इस बिजनेस कॉन्सेप्ट के बारे में गंभीरता से ज़रूर सोचिए। आज के दौर में ये हाई डिमांडेबल आइटम है, इसलिए मैंने आपका ध्यान इस बिजनेस की ओर खींचने का कोशिश किया है। दूसरी बड़ी बात है कि कम से कम पूंजी में इसको शुरू किया जा सकता है और बहुत अच्छी आमदनी की जा सकती है, क्योंकि मोबाइल का कोई भी एक्सेसरीज प्रोडक्ट एमआरपी पर बिकने वाला नहीं होता है। इसका कोई फिक्स रेट नहीं है। आप जैसे दुकानदार भाई इन प्रोडक्ट्स की जो खूबी ग्राहक को बताते हैं, वे उसी पर भरोसा करते चले जाते हैं, उसी हिसाब से वो खरीदारी करके चले जाते हैं। इसलिए अपने वैसे भाई जो कम से कम पूंजी में हाई डिमांडेबल और ज़्यादा प्रॉफिट देने वाले बिजनेस को शुरू करने की चाहत लिए बैठे हैं, उनके लिए निश्चित रूप से ये कारोबार ज़बरदस्त साबित होगा। तो आइए इस खूबसूरत कारोबार की शुरुआत कीजिए और आगे बढ़िए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। ऑल द बेस्ट. जय हिंद।